नमस्कार बहुत सुभागते आप सभी काप देखरें स्पेशल रेपोर्ट आपके साथ मैं हूं मम्ता अतिवारी कॉलकाता रेप एंड मडर केस की गुती सुलजनी की जगा और उलजती दिख रही है 15 दिनों बाद भी देश की सबसे तेश तर्रा जांट एजनसी CBI ठोज सबूतों के लिए हाथ पैर मारती दिख रही है CBI को अपकुल साथ लोगों को जूट पकड़ने वाली मशीन के सामने बैठा रही है जिनसे इनके बयानों में जो विरोदभास है वो क्लियर हो सके हाले कि इसमें भी आज आरोपी संजर रॉय का टेस्ट कल के लिए चाल दिया गया देश सवाल पूछ रहा है कि कौलकता फाइल्स की क्लोजर रेपोर्ट आखिर कब आईगी ये रेपोर्ट देखे दिवारों और बंद दरवाजों के पीछे वो चीखती रही रहम की भीख मांगती रही आखरी सांसों तक लड़ती रही जबकि ना उसने कम कपड़े पहने थे ना वो आधी रात घर से निकली थी ना सुनसान स्राक पर थी उसकी तो गर्दन में जान बचाने वाला आला था थिर्वी उसे नोचा गया खसोटा गया असमत लूटी गई मौद के मुह में जोग दिया गया हैवानियत की सन्न कर देने वाली कहानी ये द darkness देश उबल रहा देश सवाल पूछ रहा देश इनसाफ मांग रहा डॉक्टर बेटिया का बलात्कारी कौर डॉक्टर बेटिया का गातल कौ डॉक्टर बेटिया की रूपको कब मिलेगा सुकूर किसी के पास जवाब नहीं है किसी के पास आठ और नौ अगस्त के तरमियानी रात का हिसाब नहीं है क्या हुआ कैसे हुआ कब हुआ क्यो हुआ किसने किया कौन-कौन शामील देश की सबसे बड़ी जाज एजनसी Center Bureau of Investigation यानि CBI परत दरपरत तलाश कर रही है केस का रेशा रेशा खंधाल रही है लेकिन सवाल अब भी अनसुलजे है 15 दिन बाद कितने मिले सबू कितने मिले गवा कितने दूर रह गए हैं कानून के हाथ डॉक्टर बिटिया को कब मिलेगा इंसाफ News Age in India की सबसे बड़ी परतार The Kolkata Files Kolkata केस की डिजेल दिखाने से पहले पिडिता के पिडिता ने क्या कहा सुनी आपको लगता है कि कहीं न कहीं अस्पताल प्रशासन ने बड़ी चूक की है पहले से तो हमको हस्पताल के जो डिपार्मेंट है डिपार्मेंट जो है जिसका पास मीरा लोगन को भिज है था हो और लोगन लॉटे में पहलें देखाने ह। एक लह दो लिज जो लेका हो यह लिर्की जिसों काम करता है जैसे हमारा आप अंदर तिंचे राज में काम करता है उसका जो जम्मेदरी है तो हम मेरा यह ना कोई दुरकटना घट जाए तो मेरा आमको पर जम्मेदरी पढ़ेगा लेकिन उस लोग अभी तक इसके बारे में आज इतना दिन में कोई आमको फोन से भी बत नहीं जब उनका सेज़ करती हैं दिल्ली से एक विशेश टीम आकर यह पोलिग्राप टेस्ट को कर रही है जिसमें संजे रॉय इसके लावा पूर्स प्रिंस्पर संदीब गोश दो टेनी डॉक्टर एक इंटन और दो अन्यस्टाप शामिल हैं सीबी आई स्टेस के जरीए जानना चाहती है कि आखिर आठ और नो अगस्ट की राग सेमिनर हॉल में क्या हुआ था तो ये तो क्लियर होता जा रहा है कि इस केस से जुड़े वो कौन से और कितने किरदार हैं जिन पर सीबी आई अपनी जाच फोकस कर रही है नमबर वद आरोपी संजे रॉय जिसे 14 दिनों के लिए जेल भेजा जा चुका है नमबर दो आरजिक करका बुरू प्रिंसिपल डॉक्टर संदीप घोष नमबर ती फॉस्ट इयर बीजी डॉक्टर अरका नमबर चार फॉस्ट इयर बीजी डॉक्टर सौमीत्र नमबर पांच हाउस स्टाफ गोलाव नमबर चे एक इंटरन सुफदीब नमबर साथ अस्पताल का एक और स्टाफ इन सब को पॉलिग्राफिटेस्ट से गुजरना होगा डॉक्टर रेप एंड मडर केस की कड़िया बहुत उलची हुई है CBI का मानना है कि जो भी बयान उसने अब तक दर्च किये हैं उसमें कई बयान ऐसे हैं जिनमें विरोधा भास है CBI ने सुप्रेम कोर्ट में इस बात को लेकर यहां तक दावा किया कि कोलकाता पुलिस ने क्राइम सीन को सुरॉक्षित नहीं रखा बड़ा सवाल ये भी है कि CBI ने जिस क्राइम सीन के C.F.S.L. के एक्सपर्ट के जरीए चाच करवाई क्या C.F.S.L. के एक्सपर्ट छुपे हुए सबूत नहीं तलाश कर पा रहे पुर्व प्रिंस्पल संदीप घोश्ट से लगतार पूच ताच करने के बाद फॉलिग्राफिय में जो सवाल पूचे जा रहे हैं वो इसी से संबत दीथ हैं आपको वार्दाद की खबर किस ने दी? सेमिनार हॉल के पास मरम्मत क्यों कराया? आपने पुलिस को सूचना ततकाल क्यों नहीं दी? पहला जो सबसे पहले मैंने पकड़ा था वो स्टूडेंट लोग को फेल करवाते थे फेल करा करके उन से पैसे अच्छे खासे रकम असूलते थे और जो उनके बात नहीं सुनते थे कुछ उसमें स्टूडेंट थे जो ये पैसा को कलिक करते थे फिर उन्ही जूनियर स्टूडेंट को वो शराप पिलाते थे उनको पैसे का लालश लट लगाते थे इसके लावा बहुत सारा बेयाईनी काम जैसे और बाड़ी का लेके तसकरी करना जैसे बायो मेडिकल विस्ट का मैंने बताया था इसको भी मैंने एक्स्पोज किया था संदीब घोष क्या च्छिपा रहे हैं? क्या बता रहे हैं? उमीद है कि पॉलिग्राफी टेस्ट से दूद का दूद पानी का पानी हो पाएगा लेकिन उस रात क्या हुआ था इस गुद्धी को समझने के लिए सबसे पहले सिक्वेंस समझना होगा सुत्रों के मताबिक आठ नौ अगस्त की रात वारतात की टाइम लाइन इस तरह से है पीडिता और दो फस्ट यर के छात्र अरका और सुमित्र ने बारवजे रात को साथ में डिनर किया इसके बाद वो समिनार रूम में गए जहां वो डेर से दो बजे तक रहे और नीरत चोपड़ा का जैवलिन फाइनल देखा सेमिनार रूम के सामने स्लिप रूम है जहां डॉक्टर आराम करते ही अलका और सुमित्र स्लिप रूम में गए जबकि पीडिता सेमिनार रूम में आराम करने लगी गुलाम ने पौने तीन वजे तीसरी मंजिल पर जाने की बात कही जब कि सुधीप ने कहा कि वो इंटर्न रूम में था तीनों कमरे, समिनार हॉल, स्लिप रूम और इंटर्न रूम तीसरी मंजिल पर एक दूसरे के बात ने इसलिए सवाल उठ रहे हैं कि चार डॉक्टरों में से क्या किसी एक ने भी समिनार हॉल में उस रात क्या हुआ ये जान पाए CBI चार डॉक्टरों और दो स्टाफ से यही समझनी की कोशिश कर रही है इसलिए जूट पकड़ने वाली मशिन का इस्तेमाल कर रही है इन लोगों से जो सवाल पूशे जा रहे हैं उसकी लिस्ट भी देख लीचे खाना खाने के बाद आप कहांगे क्या आपने बिडिता की चीख सुनी वारताद का पता चलने पर आपने क्या किया सवाल है कि पिडिता को आखरी बार जिन्दा देखने वाले चार डॉक्टरों के पॉलिग्राफ टेस्ट से सीवी आई को क्या हासिल हो सकता है और उससे भी बड़ा सवाल है कि सीवी आई के सामने ऐसी कौन सी चुनौती आ गई है जिसके चलते उसे एक दो नहीं बलकि साथ दोगों के पॉलिग्राफ टेस्ट कराने की जरुरत पड़ गई इस वारदात के अगले दिन कोलकता पुलिस ने संजे रॉय को गिरबतार किया था कलकता पुलिस संजे रॉय की गिरबतारी के बाद इस मामले को जितना ओपन एंड शेट मान रही थी सीवी आई को ऐसा नहीं लगता है कलकता पुलिस की नजर में मुख्यारोपी संजे रॉय है लेकिन सीवी आई असली कातिर तक पहुचने के लिए साथ किरदारों का पॉलिग्राफ टेस्ट करा रही है बता दे कि कलकता पुलिस ने सेमिनर हॉल में मिले एक ब्लूटूथ के जरीए अगले दिन संजे रॉय को गिरपतार किया था असल में सीवी आई के सामने सबसे वड़ी चुनोती ये है कि सीवी आई उन्ही सबूतों पर जाज करने के लिए मजबूर है जो कलकता पुलिस से सीवी आई को मिले हैं जैसे कलकत्ता पुलिस द्वारा लिया गया पिडिता का डी एने सेंपल। CBI के एंड्री से पहरे पिडिता की बॉड़ी का पोस्ट माटम हुआ और बाद में अंतिम संस्कार भी कर दिया गया। इस वज़े से अब द्वारा सेंपल नहीं लिया जा सकता। CBI के पास ना बॉड़ी है नहीं स्पार्ट पर मौजूद पूरे साक्ष। मौका ये वारदात पर एक से जादा लोगों के फुट्प्रिंट्स भी जांच में अरचन पैदा कर रहे हैं। जाहिर है टेक्निकल सबूत जुटाने में भी CBI को दिक्कते आ रही हैं। मतलब सवाल खुम फिर कर वही पहुच जाता है कि क्या आरोपी संजे राही गातिल है या खातिल कोई और है। क्या गतल एक से जादा लोगों ने मिलकर किया या गतल संजे राय ने किया और सबूत किसी और ने मिठाए। क्या कोलकाता पुलिस की थियोरी CBI के गले नहीं उतर रही। क्या जूट पकड़ पाती है और कैसे पकड़ती है। सबसे पहले जानिये कि क्या होता है पॉलिग्राफी टेस्ट। पॉलिग्राफ एक मशीन है जिसमें व्यक्ति से अटेज किये गए सेंसर से मिलने वाले सिगनल को एक मुविंग टेपर पर रिकॉर्ड किया जाता है। इसमें व्यक्ति के शरीर पर छे सेंसस अटेज किये जाते ही। अब जानिये कि क्यों करवाया जाता है पॉलिग्राफी टेस्ट। जब आरोपी या संदिग्द पूछ ताच में कुछ छिपाने की कोशिश करता है या अपना बयान बार बार बदल देता है। किसका लिया जाता है पॉलिग्राफी टेस्ट। अदालत की परमेशन और संदिग्द की सहमती से जाज एजेंसी कर सकती है टेस्ट। कैसे काम करता है पॉलिग्राफी मशीन, मशीन इन्हें रिकॉर्ड करता है। सांस लेने की गती, व्यक्ति का पल्स, व्यक्ति का बलड प्रेशर, व्यक्ति का पसीना, हाथ पेर का मुब में। कॉलकाता के से इसलिए भी उलच गया है कि जिस आरोपिस संजे रॉय को कलकता पुलिस ने गिरिफतार किया उसका कहना है कि वो निर्दोश है। उसे भसाया चा रहा है, संजे रौ की उखिल का कहना है कि वो पोलिग्राफी टेस्ट के लिए इसलिए तैयार हुआ क्योंकि सच सामने आ सके लेकिन सवाल है कि क्या संजे सच बोल रहा है संजे के दोस्त ने उसके वेवहार को लेकर जुकाहा उसे बहुत ध्यान से सुनने की जरूरत है दारू पीता था रात को इतना राई वह यह द्या पीते बीयर लग आज तो हम दो गोत पी लिया था हagar लेकि कौं ज़ारा था चरकान की हम दो ए कहा कर दो हम पिला है हम किला है बादे वह भी बहुत कहानिया चल रहे हैं कि रेड लाइट एरिया बहुत जाता था यहां का और यह गंदी गंदी वीडियो देखता था यह हो सकता था पत्नी जो थी एक से ज़्यादा पत्नी थी उसकी बताते हैं यहां पर कोलकता केस की जाज कहीं उलच कर दम ना तोड़ दे इसलिए CBI कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है CBI हर एक उस तकनीक का इस्तमाल कर रही है ताकि इस मर्डर मिश्ट्री से परदा उठाय जाए लेकिन इस तरह से इस घटना और इस वारदात ने कोलकता ही नहीं बलकि पूरे देश में आकरोश की लहर दोड़ा दिये और हर तरफ दरिंदे के लिए फासी और बेटियों के लिए इंसाब की मांग की जारी है सियालदा कोट, कलकत्ता हाई कोट, सुप्रीम कोट जिसने सुदा संग्यान लिया सब की नजरे CBI जाच पटिकी हैं CBI कोट में ये कलियर कर चुकी है कि साचों के साथ छेड़ चाड़ किया गया लहाजा अब सवाल है कि क्या कोलकाता केस का सच देश के सामने आ पाएगा या लंबी जाच तारीख पर तारीख वाले फैसले में उलचकर कुछ भी मुकमल पता नहीं चल पाएगा क्योंकि इंसाफ में धेरी का एक मतलब ये भी होता है इंसाफ का नहीं मिलना जब पूरी गुनिया को ये लग रहा है कि इरान इसराइल पर बड़ा हमले करना जा रहा है तो ऐसी जगी माहौल में इरान को पचारते हुए हूती ने लाल सागर में फ़फनाख हमला किया है हूती के इस हमले ने इसराइल और अमेरिका के फोश उड़ा दिये है हूती ने साफ कह दिया है कि इसराइल और अमेरिका को हानिया की हत्या और गाजा में चल रहे नर्स हांगर की कीमत चुकानी पड़ेगी अगर इसराइल और अमेरिका हूती लड़ाकों को अनाडी और कम खतरनाक समझते हैं तो जरा लाल सागर का ये वीडियो देख लीजिए हूती ने ऐसा धमाका किया है कि इसराइल, अमेरिका और ग्रीस के होश उड़ गए हैं हूतीयों के इस हमले की हम आपको पूरी डिटेल बताएंगे लेकिन पहले ये जान लीजिए हूती ने इसी वक्त हमला आखर क्यों किया है इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं जिस वक्त इसराइली सेना गाजा पटी, खान यूनुस और रफा में चुन चुन कर हमास के लड़ाकों को मार रही थी उसी वक्त हेजबुल्ला उत्तरी इसराइल पर लेबनान की तरफ से भीशन हमले कर रहा था जिस वक्त इसराइल हेजबुल्ला के 40 ठिकानों पर हमला करके उसके आधे से जादा टॉप कमांडर्स को मार रहा था ठीक उसी वक्त लाल सागर में यमन के हूथी विद्रोही नौसेना मिसाइलों से अमेरिका और इसराइल के लड़ाकों युद्भूत पर भीशन हमला कर रहे थे मिडल इस्ट और बश्चिमेशिया में इस वक्त इसराइल अमेरिका की शेह पर कोहराम मचाय हुए है लेकिन ये भी सच है कि ना तो हमास ना ही हिजबुल्ला और ना ही हूथी के लड़ाके हमला करने से चूक रहे हैं और इसके पीछे की सबसे भड़ी वज़े है इरान जो इसराइल के वजूद को खतम करने पर आमादा है हूथी पिछले दस महिने से लाल सागर में इसराइल, अमेरिका, ग्रीस और पश्चिमी देशों को निशाना बना चुके है हूथी ने भोड़ा तेड़ लाख मिट्रिक टन का बम हम आपको दिखाते हैं हूथी ने कैसे ग्रीस के तेल टैंकर को धमाके में उड़ाया हूथी विद्रोहियों ने उस पर ड्रोन और मेसाइलों से ताबर तोड़ हमला कर दिया खबरों में दावा किया गया कि जिस वक्त तेल टैंकर में हमले के बाद बारूदी धमाका हुआ उस वक्त तेल टैंकर में कच्चा तेल लबा लब भरा हुआ था ग्रीस के तेल टैंकर में धमाका होते ही आग की लफटें आस्मान चुने लगी हूथी के इस हमले के बारे में और क्या जानकारी मिली है जरा उसे भी जान लीजिए खबरों के मताबिक ग्रीस के तेल टैंकर पर हूथी ने किस तारीख को हमला किया था इसकी पुष्टी ग्रीस की तरफ से नहीं की गई है लेकिन हूथी लड़ाकों ने दावा किया है कि लाल सागर में तेल टैंकर पर हुए हमले का एक वीडियो 22 अगस्त को फिल्माया गया जबकि इस वीडियो को शुकरवार यानि 24 अगस्त को हूथी की तरफ से जारी किया गया युनाइटिट किंडम मैरिटाइम ट्रेट ओपरेशन्स के मताबिक लाल सागर में ग्रीक ध्वजवाले तेल टैंकर पर तीन बार आग लगी थी जिसके बाद भयानक धमाका हुआ युरोपिय संग की एजेंसियों के तरफ से यहां तक दावा किया गया कि जिस तेल टैंकर में जोरदार धमाका हुआ है उसमें तेल लाख मिट्रिक टन कच्चा तेल भरा है जो अब लाल सागर में बहुत बड़ा खत्रा बन चुका है तेल टैंकर पुरी तरह से तबाह हो चुका है जबकि एक युरोपिय युद्धपोत ने तेल टैंकर में मवजूद चालक दल के 25 लोगों को बचा लिया वही हुथी कमांडर ने दावा किया कि हुथी इस तरह के और भी भीशन हमले लाल सागर में करता रहेगा प्यारा, प्यांब लो, प्यावलियांए था आणीा, वालियां अभैपने इ। ए लंकारे जा हा, प्यावलियांप झालियांए आफे लो, आजाव Haydnानी एकानी इ। ञिल में होरा इपैलियां इकMusic div हम आपको हूथी से जुड़े चार वीडियो दिखा रहे हैं और ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि यमन के हूथी लड़ाके आखिर क्यों इसराइल और अमेरिका के खून के प्यासे हो चुके हैं पहले वीडियो को ज़रा गौर से दीखिए जहां हमास चीफ खानिया की तस्वीरों को लेकर हूथी लड़ाके और हानिया समर्थक जबरदस्ट प्रदर्शन कर रहे हैं यमन में हुए इस प्रदर्शन में हजारों हूथी शामिल हुए हाथों में हमास चीफ खानिया और हजबुल्ला के नंबर दो रहे कमांडर फ्वाद शुकर की तस्वीरें लेकर इसराइल से बदला लेने के खस्में का रहे हैं और अब आप दूसरी तस्वीर भी देखिए इसमें हूथी लड़ाके घाजा में फिलिस्टीनियों की मौतों को लेकर के प्रदर्शन कर रहे हैं हजारों की तादात में हूथी एके 47 जैसे हजारों राइफलें और गंस लेकर प्रदर्शन करते लिखाई दे रहे हैं और अब तक गाजा युद में मारे गए 40 हजार से जादा फिलिस्टीनियों को लेकर के यहां भयंकर घुस्ता है यमन की राइधानी सना में हुए इस प्रदर्शन में हूथीयों ने हधियारों के साथ जबरतस प्रदर्शन किया झाल, में हमेंदा, प्रदर्शन करते राशा है हूथियों से जुड़ी तीसरी तस्वीर ने तो इसराइल के साथ साथ अमेरिका के भी होशोड़ा दिये हैं इस तस्वीर में आप साफ देख सकते हैं कि हूथी अमेरिका के सबसे खतरनाव MQ-9 ड्रोन के मल में पर खड़े हैं हूथी लड़ाकों का दावा है कि उन्होंने अब तक अमेरिका के चार MQ-9 ड्रोन को मिसाइल हमला करके गिरा दिया है हूथियों के दावे के बाद से इसराइल तक घबरा गया है यमन की राजधानी सना में शुकरवार यानि 23 अगस्ट को हूथियों ने ऐसा जबरदस्ट प्रदर्शन किया है जिसने इरान तक को हैरान कर दिया पानी में फिल्ड चेयर पर बैठा हूथि लड़ाका तक इसराइल और अमेरिका से घाजा और हानिया की हत्या का बदला लेने की गस्मे का रहा है इरान के विदेश मंद्री अबास अराकची ने साफ कह दिया है तक तक के रहाल हमले का पूरा समर्थन आखरी दम तक करेंगे जबास तक करेंगे वगरव में गड़ाय की दर महवर मकामत प्राइप प्रुमे की तक दर वर खुजाह की दर होज़ ही मुजा प्राइप गरार मीगर है हमास और हिजब लड़ाक जहां जमीन के ज़री जादा हमले कर रहे है तो वहीं हूथी विद्रोही समंदर के रास्ते हमले कर रहे है और यही वज़े है कि अमेरिका और ब्रिटिन ने मिलकर यमन में हूथी ठिकानों पर पिछले 3-4 मैने में कई दर्जन भयानक हवाई हमले किये है हूथी विद्रोयों का आरोप है कि अमेरेका और ब्रिटेन ने मिलकर के यमन के करीब 424 ठिकानों पर हवाई हमले किये हैं जिसमें कई दर्जन यमन के नागरिक भी मारे गए हैं इस तरह का एक इसराइली हमला यमन में हूथी के ठिकानों पर हुआ था 20 जुलाई को इसराइल ने 2000 किलोमेटर दूर यमन पर हमले किये उसने पूरे मिडल एस्ट में कोहरा मचा दिया यमन के हूथी विद्रोयों ने 19 जुलाई को इसराइल के तेल अवीब में फ्रोन से हमला किया था और उसका पदला नेतनियाहू ने खुद अपनी आखों के सामने लिया जिस वक्त इसराइल के फाइटर जेट F-35, F-16 यमन के होदेदा पर हमले कर रहे थे उसकी एक-एक लाइफ तस्वीर नेतनियाहू लाइफ देख रहे थे जड़ा देखिए यमन के होदेदा शहर में इसराइल के बहरम एर्थ स्ट्राइक से कैसी तबाही मची थी तस्वीर नमबर एक देखिए यमन के होदेदा पोर्ट को इसराइली वायू सेना ने पूरी तरह से तबाह और परबाद कर दिया था तावा किया गया था कि यमन के इसी पोर्ट पर इरान से होथी विद्रोहियों के लिए घातक हतियार, फ्रोन और मिसाइले आती है जिनने इसराइली हमले में फरबाद कर दिया गया अब तस्वीर नमबर दो को देखिए इसराइली वायू सेना के फट्स जेट्स ने होदेदा शहर में मवजूद एक बड़े पावर स्टेशन पर भयानक हमले किये थे पावर स्टेशन को मिसाइल और खातक बमों से पूरी तरह तबाह कर दिया गया था तस्वीर नमबर तीन देखिए जिसमे होदेदा शहर में मवजूद एक बड़े तेल डीपो पर जबर दस्ट हमला इसराइली सेना नकिया था इसराइल के हमले में तेल डीपो में भयानक अग लगी थी अग कि लबते दो से तीन सो मिटर तकुर्टी हुई साब ती कि जसकती है मौके पर मौजूद सेकलो यमन के नागरी इस बेरहम हमले से हुई तामाही का वीडियो बनाते रहे מתחילת המלחמה, הבארתי שישראל תפגע בכל מי שהפגע בנו ולכן מוקדם יותר היום, כינסתי את הקבינט המדיני-ביטחוני ביקשתי ממנו שיתמוך בהחלטה שהבאתי לתקוף את יעדי החוטים בתימן הנמל שתקפנו איננו נמל תמין הוא שימש למטרות צבאיות, הוא שימש כנקודת תניסה לנשק קטלני שסופק לחוטים על ידי איראן והם השתמשו בנשק הזה כדי לתקוף את ישראל, לתקוף את מדינות האזור לתקוף נתיב شاید בינלאומי, נתיב شاید מהחשובים בעולם यही وجہ है कि हूथी विद्रोही 20 जुलाई को यमन पर हुए इसराइली हमले का अब चुन चुन कर बदला ले रहे हैं और इसी लिए हूथीयों ने ग्रीज के देल टैंकर को धमाके से उड़ा दिया है और अब देखना होगा कि हूथी के हमलों को रोकने के लिए अमेरिका और इसराइल आखिर क्या करते हैं और चलिए अब ख़बर आपको भीलवाडा से देते हैं जोहां भगवान कृष्ण के जनमोचसव यानि की जनमाश्मी के पर्व को लेकर भीलवाडा के मंदिरों में तैयारिया शुरू हो रहे हैं मंदिरों में सजावत के साथ ही विबन में जहांकियों के साथ कई धार में कायोजन भी किये जाएंगे यहाँ प्रशुद्य दूदादारी मंदिर में जनमाश्मी पर्व को लेकर तैयारिया शुरू करती गई है जिसमें मंदर के सजावत और जhouके और जाकया सजावत का कारीर प्रारंब कर दिया गया इसके साथ ही जन्माश्टमी पर्व के दूसरे दिन होने वाले मलखंब को लेकर भी भक्तों में कापी उच्छा है प्राचीन दुदाधारी मंदर में भरंदावन से आए कलाकार जांकियों और पूलों से मंदर में आकरशक सजावत करेंगे समद 1609 बसंद कंच में गुद्धार के इसकी इस्थापना हुए थी चार सो इगतर वर्स ठाकुर जी को यहां पर बिराजबान हो गये है और चलिए फिलाल इस बुलिटर में बस इतना ही आगे आगे आप देखिए मारू राजिस्तान में तमाम बड़ी कोबरे नमस्कार